नमस्कार दोस्तों, मैं सिद्धार्थ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। vigyan bhairav tantra एक ऐसा ग्रंथ है जो तंत्र के सभी गूढ़ रहस्यों को बहुत ही सरलता के साथ में सामने रखता है। रुद्रयामल तंत्र के जितने भी रहस्य हैं उसका एक उद्घाटन करता है, गूढ़तम रहस्य भैरव और भैरवी के संवाद के रूप में, जिसमें भैरवी भैरव से कहती हैं कि मैंने तंत्र के सभी शास्त्र पढ़े हैं, सभी प्रकार की विधियों के बारे में मैंने जाना है, परंतु फिर भी वो बुद्ध भैरव जो हैं, बोध भैरव, वो जो पूर्ण भैरव हैं, उनका ज्ञान मुझे अब भी नहीं हुआ है। तो कृपया करके मुझे बताएं कि आप कौन हैं, पूर्ण रूप में आप कौन हैं। तब भैरव 112 धारणाओं के बारे में बताते हैं, 112 विधियों के बारे में बताते हैं, जिसमें से यदि हम एक भी विधि को समझ करके अपने जीवन में उतार लें तब हम भी भैरव रूपी हो जाएंगे, ऐसा स्वयं विज्ञान भैरव में कहा गया है। अर्थात ये कि भैरव ने सभी प्रकार के जो धारणाएं होती हैं, जो विधियां होती हैं, जो हम जो जीवधारी हैं वो इस जीवन में रहते रहते, इस मायिक जीवन में अपना सारे ऊहापोह के बीच में हम अपना समय व्यतीत करते करते भी किस प्रकार बोध भैरव को प्राप्त कर सकते हैं, उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। आज इस वीडियो में मैं आपको पहली विधि, वो पहली धारणा के बारे में बताऊंगा जो भैरव ने जिसका उद्घाटन किया था भैरवी के साथ। सबसे पहले आप इस श्लोक को देखिए। अब ये श्लोक क्या बोलता है? जितना भी हम इस संसार को देख सकते हैं या फिर नहीं भी देख सकते हैं, उन सब में चैतन्य व्याप्त है। वो चैतन्य तत्व जो है वो चहुं ओर व्याप्त है। ये जो चैतन्य तत्व है इसे ही सांख्य में पुरुष कहते हैं, वेदांत में ईश्वर कहते हैं और तंत्र में इन्हें ही भैरव या फिर शिव कहते हैं। ये जो चैतन्य तत्व है यही ज्ञान है, परंतु इसमें क्रिया नहीं है।
जो चैतन्य तत्व की शक्ति है उसे सांख्य में प्रकृति कहा गया है, वेदांत में माया, महामाया कहा गया है, और तंत्र में उन्हें ही पराशक्ति भैरवी कहा गया है। और जो ये सृष्टि है ये उसी चैतन्य का स्वरूप है। चैतन्य का स्वरूप जो है वही ये पूरी सृष्टि है और वही शक्ति है। अर्थात जो शक्ति है वही चैतन्य का साकार रूप है। बहुत गहरी बात है और बहुत ही सुंदर। अर्थात ये कि आप, मैं, जितने भी और व्यक्ति हैं संसार में, जितने भी महापुरुष हुए हैं, अवतार हुए हैं, वे सभी वे सभी शक्ति का ही स्वरूप है। इसी कारण कृष्ण और काली दोनों का बीज भी एक ही है। जो बीज मंत्र है वो एक ही है। तो जो शक्ति है यही चहुं ओर व्याप्त है संपूर्ण संसार में, क्योंकि वो शक्ति जो है वही इस चैतन्य का साकार रूप है। अब जो ये शक्ति है ये किस प्रकार व्याप्त है? प्राणों के रूप में। जो प्राण जीवधारी जो हैं, ये जो प्राण है, जो जीवधारी, जब इसका हम जो जीवधारी हैं ये इस प्राण को ग्रहण करते हैं आहार रूप में, वही इस चैतन्य शक्ति का स्पंदन है। फिर से समझते हैं, जो श्वास और प्रश्वास की क्रिया हम सभी करते हैं वो इस पराशक्ति का स्पंदन है। और यहीं पर ही भैरव पहली विधि, पहली धारणा के बारे में रहस्य उद्घाटन करते हैं। भैरव कहते हैं कि जो प्राण ऊर्ध्व रूप में हम ग्रहण करते हैं या फिर जिनका उदय होता है। अब योग में यदि हम देखेंगे तो प्राण तो हम भीतर की ओर ले रहे हैं, अंदर की ओर, और जो निकाल रहे हैं वो अपान है, प्राण और अपान। अब यहाँ पर एक और बहुत ही रहस्यमयी बात कही गई है। ये जो प्राण शक्ति है, ये जो पराशक्ति है, ये विसर्ग रूप में रहती है। किस प्रकार? एक हमारे भीतर हृदय में, कमल दल के भीतर, और दूसरा द्वादशांत में। द्वादशांत का अर्थ हो गया है नासिका, नाक से बारह अंगुल दूर तक जो जाती है। अर्थात ये कि दो पॉइंट्स हैं, एक है जो नासिका से बारह अंगुल आगे है वो है द्वादशांत, और एक है हृदय के कमल दल में।
अब जब हम श्वास और प्रश्वास की ये क्रिया करते हैं, तब एक क्षण के लिए, एक छोटे से अवकाश लेते हुए जो ये श्वास और प्रश्वास है ये रुकते हैं। अर्थात ये जब आपने सांस भीतर की ओर ली, तब बाहर जाने से पहले, यानी प्राणों के उदय से पहले ये एक क्षणिक मात्र के लिए अवकाश लेते हैं, फिर ये बाहर की ओर आते हैं, द्वादशांत तक जाते हैं। द्वादशांत तक जाने के बाद पुनः एक क्षण के लिए रुकते हैं, फिर से अंदर की ओर जाते हैं। हम ध्यान करके, ध्यान की विधि से इन पर ध्यान लगाते हुए इनके उस क्षण, वो जो अवकाश है उसको बढ़ा सकते हैं। जब हम ध्यान लगाते हैं उन दो बिंदुओं पर, या तो भीतर या फिर बाह्य, बाहर, किसी भी एक बिंदु पर जब हम ध्यान केंद्रित करते हैं, तब वही शिव की अनुभूति का भी केंद्र होता है। मैं पुनः कहता हूं, ध्यान से समझिएगा, जहां पर भी स्पंदन हो रहा है वहां पर पराशक्ति है, जहां स्पंदन नहीं है वहीं शिव है। ठीक है, अर्थात ये कि वो जो क्षण है जहां पर वो स्पंदन नहीं है, श्वास भीतर गई, बाहर आने से पहले वो जो रुकती है एक क्षण के लिए, वही शिव का स्थान है, वहीं से भैरव की अनुभूति हो सकती है। भैरव अपने आप को अभिव्यक्त करते हैं। पुनः द्वादशांत तक जब वो स्पंदन जाता है, भीतर आने से पहले का वो जो क्षण है, वहीं पर पुनः भैरव अपने आप को अभिव्यक्त करते हैं। शिव वहीं पर ही है। जब हम इस प्रकार से श्वास प्रश्वास की क्रिया पर ध्यान केंद्रित करते हुए इसके इस अवकाश को बढ़ाते हैं, तब हम भी भैरव बनने की प्रक्रिया को आरंभ करते हैं। तभी हमारे भीतर भी भैरव की अभिव्यक्ति हो जाती है। यही पहली विज्ञान भैरव की विधि है, धारणा है। इसी शून्य स्थान के बारे में जो हृदय में है और जो द्वादशांत में है, इसी के बारे में विशुद्धानंद जी महाराज जो ज्ञानगंज से संबंधित हैं उन्होंने भी कहा है, लहरी महाशय ने भी इसके बारे में कहा है, और भी कितने ही संतों ने, साधुओं ने इसी के बारे में बात करी है। यही ध्यान की उच्चतम स्थिति भी हो जाती है। यहीं पर ही हमें एक और बात समझनी होगी कि जो मंत्र होते हैं, जैसे मैंने पहले के भी कुछ वीडियोस में बताया है कि हमारे शरीर को वे परिपक्व करते हैं। मंत्र हमारे शरीर को उस लायक बनाते हैं कि हम वो जो शक्ति हमारे भीतर जो ऊर्जा जो है उसे हम ग्रहण कर सकें, संभाल सकें। तो जो मंत्र होते हैं वे ही हमें ध्यान की ओर लेकर के जाते हैं, उस स्थिति में लेकर के जाते हैं जहां पर कब श्वास आ रही है, प्रश्वास हो रही है, उसका हमें आभास नहीं होता है, एकात्मा हो जाता है। यही मंत्रों का कार्य भी होता है। यहां पर हमें एक और बात का ध्यान रखना होगा। जो योग के सूत्र हैं, योग में इन्हीं श्वास प्रश्वास की जो क्रिया है इसके अंदर बताया गया है कि आपको इन्हें, इनका निषेध करना होगा, रोक करके रखना पड़ेगा, जिससे भीतर की शक्ति उत्पन्न होती है। तंत्र इसे एक अलग प्रकार से देखता है। तंत्र में अन्य उपाय स्थिति के बारे में बताया गया है, अर्थात सहज योग के बारे में बताया गया है। अर्थात ये कि तंत्र में जो योगी होता है, जो तंत्र की विधियों को करता है, वो उच्चतम स्तर पर आकर के दृष्टा बनता है, दृष्टा स्वयं भैरव बनता है। अर्थात ये कि हमें ये जो श्वास प्रश्वास की क्रिया है जो विज्ञान भैरव में बताई गई है, उसके अनुसार इसका हमें निषेध नहीं करना है, इसे रोकना नहीं है, केवल इस पर ध्यान लगाना है। दृष्टा रूप से इन्हें हमें केवल देखना है, ध्यान लगाना है अपने अंतर्दृष्टि के साथ, तभी भैरव प्रकट होंगे। आगे के वीडियोस में मैं आगे की जो विधियां हैं उन्हीं के बारे में बताऊंगा, परंतु तब तक आप भी इस पहली विधि को अपना सकते हैं, इस पर आप कार्य आरंभ कर सकते हैं और मुझे फिर आप अपने अनुभव बता सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो सुंदर लगा हो तो कृपया करके इस वीडियो को आप लाइक अवश्य करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि विज्ञान भैरव के और भी गूढ़ रहस्यों को मैं आप सभी के लिए लेकर के आता रहूँगा। कमेंट सेक्शन में ही जो पहला कमेंट पिन है वहाँ से पेटीएम, जीपे इत्यादि के माध्यम से जितना अधिक हो सके आप हमें श्री सहयोग भी प्रदान करें, बहुत अधिक प्रोत्साहन मिलता है। इसी के साथ मैं सिद्धार्थ अब आप सभी से जाने की अनुमति लेता हूँ। जय श्री राम।